अब भी देखेंगे एनाटमी। एनाटमी में जो सबसे टफ लगता है axilla, chapter number one, anatomy volume one, upper limb. Upper limb में एक एक्सिला है, चैप्टर नंबर फोर जो आप लोग पढ़ोगे वो सबसे टफ लगता है। उसमें क्या लगता है, उसमें Brachial plexus, जो Brachial plexus होते हैं वो आधों से ज़्यादा को समझ में नहीं आता। बहुत आसान है, दो चीज़ें कभी नहीं भूलोगे, सिर्फ दो चीज़ें, एक मेरा नंबर, ठीक है, और दूसरा my aunt ragged my uncle, my aunt ragged. Medical college में ऐसे भी एक्स एक्स क्रोमोसोम्स की वाहवाही चलती है। So my aunt ragged my uncle, ये एक कहाँ से आ गया, ठीक है, अंकल you, समझे, my aunt ragged my uncle. और दूसरा ये पहला, दूसरा मेरा phone number five three six three five. अब बहुत लोग सोचेंगे लगाने नहीं होने वाला है कुछ, फाइव थ्री सिक्स थ्री फाइव, ये दो चीज सिर्फ याद रखना। Brachial plexus लिख करके आओगे सेमेस्टर में, और आपका नीट पीजी में एक क्वेश्चन तो बनता ही बनता, टोटल सत्रह क्वेश्चन आएंगे एनाटमी में, तो एनाटमी में एक आएगा, बट वो सर्जिकल पॉइंट ऑफ व्यू से पूछा जाएगा, आपको थियोरेटिकल कुछ होगा नहीं। डायग्राम दिया होगा और उस डायग्राम में पूछेंगे ये बता दो कौन सा नर्व है, और ब्रैकियल, Brachial plexus में आपको एक नर्व बताना पड़ेगा उसमें, समझे। अब भी सारा आपको क्लियर हो जाएगा। यहाँ पे देखो थियोरेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से जब हम लोग पढ़ते हैं तो बस ये जो स्टार्ट किया ना, ये दो चीजों को पढ़ना है। पहले तो C five, C six, C seven, C eight और टी वन, ये तो समझ में आता है ना मैंने क्या बोला, सर्विकल, ठीक है, सर्विकल स्पाइनल नर्व सी को बोलते हैं, T thoracic spinal nerve T को बोलते हैं। तो जो हम लोगों का Brachial plexus होते हैं वो Upper limb को सप्लाई करती है। किसको सप्लाई करती है? Upper limb को सप्लाई करती है। और उसके आर्टरीज वगैरह जो रहेंगे अप, आपका पेक्टोरलिस मेजर और माइनर में भी जाएगा, ठीक है, बहुत थोरेसिक भी जाएगा, एक थोरेसिक भी निकलेगी C five C six six seven से निकलते हुए जाएगी, जो कि लॉन्ग थोरेसिक नर्व जिसे बोलेंगे वो आपका रिब के तरफ जा करके सप्लाई देगा। तो पूरा ऊपर का Upper limb का सप्लाई देना है तो Brachial plexus ही सबसे इंपॉर्टेंट है, समझे। पूरा Upper limb में सप्लाई कौन देगा? Brachial plexus. अब Brachial plexus में C five, C six, C seven, C eight and T one, ये चीज हो गया। अब इसमें करना क्या है, इसमें जो मैंने बताया कि फाइव थ्री सिक्स थ्री फाइव ये मेरा नंबर है, तो ये क्या था, इसमें आपके पांच रूट होंगे, थ्री।
फाइव ट्रंक होंगे, थ्री, सॉरी फाइव रूट होंगे, थ्री ट्रंक होंगे और सिक्स क्या होगा, डिविजन्स होंगे और थ्री कॉर्ड्स होंगे और फाइव टर्मिनल ब्रांचेस होंगे। यही था मेरा नंबर। किस कंट्री का ये मत पूछना, एक और है eight one one seven one seven करके, बहुत सारे नंबर्स हैं। तो ये बस बताने के लिए बताया था, कोई रियल नंबर नहीं है। यहाँ पे आ जाओ, सी फाइव अब क्या होता है, अब होगा क्या, जो हमारी सी फाइव है, जो सी फाइव और सी सेवन है, ये सी फाइव निकला समझे, और यहाँ से सी सिक्स निकला, ये दोनों मिलेंगे, सी फाइव और सी सिक्स मिलेंगे और एक लंबी धाराएं बनानी है, एक लंबी स्ट्रेट लाइन आपको बनाना है। और ये जो लंबी स्ट्रेट लाइन बनेगी इसमें क्या क्या होंगे, इसे हम लोग रूट बोलेंगे, समझे। सी फाइव सी सिक्स मिल करके दो रूट मिलेंगे और फिर एक स्ट्रेट लाइन बनाना। इस स्ट्रेट लाइन में हमारा क्या होगा, एक ट्रंक आ जाएगा, फिर क्या चाहिए आएगा, डिवीजन आ जाएंगे, और फिर क्या चाहिए होगा, हमारे ब्रांचेस हो गए। हो गया ना, एक दो तीन चार पाँच, पांच पार्ट में डिवाइड कर लेना। कुछ नहीं याद आएगा तो रूट को ट्रंक लिख देना, ट्रंक को रूट लिख देना। सीखने के लिए पढ़ रहे हो तो ठीक है, मार्क्स के लिए पढ़ रहे हो, सेमेस्टर में पूछा जाएगा तो कुछ भी उल्टा सीधा एटलीस्ट उससे तो मालूम चलेगा कि हाँ भैया इसको तो एटलीस्ट इतना मालूम है कि रूट होते हैं, ट्रंक होते हैं, कॉर्ड होते हैं, डिवीजन होते हैं और टर्मिनल ब्रांचेस होते हैं। अब थोड़ा आगे पीछे है तो वो ठीक कर लेगा पढ़ पढ़ के, समझे। कुछ नहीं समझ में आएगा तो, बट अगर समझने सीखने के लिए पढ़ रहे हो, अगर सर्जरी जा करके करोगे और ज़्यादा बेनिफिट होगा ही होगा, मिलेगा ही आपको, तो थोड़ा अच्छे से पढ़ना। तो रूट आएंगे, फिर ट्रंक आएंगे, ट्रंक के बाद आप लोगों का क्या चीज आएगा, ट्रंक के बाद आप लोगों का जो आएगा डिवीजन आएगा, फिर आपका कॉर्ड आएगा और फिर terminal branches. Root, trunk, division, cord, terminal branches, समझे। फिर क्या होगा, हम लोगों का जो सी सेवन है, सी सेवन को किसी से कोई मतलब नहीं है, सी सेवन अपना सीधा निकलेगा, सिर्फ समझो अपना सीधा निकलेगा। इसका यहाँ तक रूट मान लो, यहाँ ट्रंक मान लो, यहाँ डिवीजन मान लो और यहाँ कॉर्ड मान लो, समझ रहे हो ना। सी एट और टी वन मिल करके एक स्ट्रेट लाइन बनाएगा। सिंपल सा है, सी फाइव सी सिक्स मिल करके एक बनाएंगे स्ट्रेट लाइन, सी एट और टी वन मिल करके एक स्ट्रेट लाइन बनाएंगे, सी सेवन अपना अकेले का निकलेगा। समझ गए इतना। ब्रांचेज, इंटीरियर ब्रांचेज का बात नहीं करूंगा, मतलब कि ब्रांचेज में कितने सारे निकलते हैं, डायरेक्ट पांच ब्रांचेज बताता हूं जो इंपॉर्टेंट है, जो आपको नीट पीजी या कहीं पे भी पूछा जाएगा। तो ये सारे रूट हो गए। अब इसमें होगा क्या, अब इसमें सिक्स डिवीजन बोला तो डिवीजन तो यहाँ एक दो तीन ही दिख रहा है, डिवीजन कितने दिख रहे हैं, डिवीजन एक दो तीन दिख रहा है, तो इसमें छह बनाना पड़ेगा। तो यहाँ पे क्या होता है, ये जो हम लोगों का डिवीजन होता है जो सी फाइव से निकलता है, सी फाइव और सी सिक्स मिल करके यहाँ से एक सप्लाई आएगा सी सेवन की तरफ, ठीक है। और इधर से आप लोगों का एक यहाँ ऐसे जाएगा, समझे, एक क्रॉस नॉर्मल सा। फिर यहाँ से जो हम लोगों का सी सेवन का जो सप्लाई जा रहा है वो हम लोगों का सी एट और टी वन में एक सप्लाई देगा। अभी बताऊंगा मैं, सबका नाम बताऊंगा, समझे। अब बोलते क्या है, अब हम लोगों का रूट को नॉर्मल रूट बोलते हैं। ट्रंक में हम लोगों का तीन चीजें आती है, अपर ट्रंक, मिडिल ट्रंक और लोअर ट्रंक। डिवीजन में हम लोगों का क्या चीज आता है, डिवीजन में हम लोगों का anterior, sorry ventral, dorsal, ventral. जो हम लोगों का ऊपर वाला है, ऊपरी पार्ट को वेंट्रल बोलेंगे। अब जो हम लोगों का बीच का ये सब जो देख रहे हो आप लोग, ये तीन चीज, ये हम लोगों का क्या चीज हो गया, ये हम लोगों का डोर्सल हो गया, और ये जो लास्ट का हो गया ये हम लोग वेंट्रल बोलेंगे, समझे। अपर दो लेयर वेंट्रल, ये जो बीच का हो गया ये आप लोगों का डोर्सल, तीन चीजें डोर्सल, समझ रहे हो। इतना तो समझ में आ जाना चाहिए, इसमें कुछ भी ये नहीं है। Upper, middle, lower, ventral, dorsal, ventral. जो हमारे कॉर्ड्स रहेंगे नॉर्मल कॉर्ड्स रहेंगे, एक लेटरल होगा, एक पोस्टीरियर होगा और एक मीडियल होगा। क्या चीज होगा, medial, lateral, posterior and medial, समझे। अब यहाँ तो सोच रहे होगे कि पांच ब्रांचेस बताया मैंने और यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ तीन दिख रहा है, तो ये तो इम्पोर्टेंट है। अब एक ब्रांच निकलेगा यहाँ से, कुछ और यूज कर लेता हूँ ब्लैक पेन। एक टी वन जो सी एट और टी वन मिल करके बना रहा था वहां से एक निकलेगा, और जो सी फाइव सी सिक्स मिल करके बना रहा था वहां से एक निकलेगा ऐसे। और एक जो सी सेवन का स्ट्रेट लाइन था, एक्सिलरी आर्टरी, ये जो है ना यहाँ पे एक एक्सिलरी आर्टरी होगी, समझे। कॉर्ड में एक एक्सिलरी आर्टरी यहाँ से पास करती है और यही एक्सिलरी आर्टरी सप्लाई देती है जाकर के। आर्टरी क्या करती है, आर्टरी ब्लड की सप्लाई करती है, कहाँ से कहाँ तक, फ्रॉम हार्ट टू मसल्स। और वेंस क्या करती है, मसल से लेकर के या टिश्यू से लेकर के आप लोगों का हार्ट तक पहुंचाती है ब्लड। ले जाने का काम करती है टिश्यू से हार्ट तक, उसे वेंस बोलते हैं, और ले आने का काम करती है उसे आर्टरी बोलते हैं। बेसिक बच्चों की तरह समझा रहा हूँ ये। तो यहाँ एक्सिलरी आर्टरी से एक और निकलता है यहाँ पे ब्रांचेस, समझे। और एक्सिलरी आर्टरी से जो ब्रांचेस निकलेगा उसका सिंपल नाम है एक्सिलरी, एक्सिलरी नर्व, समझे। और ये यहाँ से होते हुए आएगा यहाँ पे एक, कितने हो गए, हो गए ना पांच, यहाँ पे ये था, हो गए अब शायद पांच दिख रहे होंगे आपको।
समझे? अब यहाँ पे मैंने आपको क्या सिखाया, my aunt ragged my uncle, ये क्या हो गया, my aunt ragged my uncle. Simple है। M for musculocutaneous, A for axillary, R for radial, M for median और you for ulnary, समझे? अल्नर बोलो अल्नरी बोलो, जो भी अल्ना का नर्व है, अल्नर, मस्कुलोक्यूटेनियस, एक्सिलरी, मीडियन और अल्नर। अब पूछेगा कौन कौन सा मिल करके बना रहा है, सी फाइव, सी सिक्स और C seven. C five, C six और सी सेवन मिल करके बनाएंगे आपका कौन सा नर्व, मस्कुलोक्यूटेनियस। यहाँ पे भी डायग्राम में भी आप लोग देख सकते हो C five, C six and this is C seven, ठीक है, रेड पेन से मिलकर के बना रहे हैं मस्कुलोक्यूटेनियस। कौन सा नर्व बना, बना रहे हैं, मस्कुलोक्यूटेनियस। एक्सिलरी किससे बन रही है, एक्सिलरी आपका किससे बन रही है, सी फाइव और सी सिक्स से। एक्सिलरी किससे बन रही है, सी फाइव और सी सिक्स से। हो क्या रहा है ये यहाँ से मत समझ लेना, सी फाइव सी सिक्स यहाँ से जो नर्व आ रही है ये यहाँ से एक सप्लाई देगी, ठीक है। एक्सिलरी किससे बना रही है, C five C six, C five C seven C five C six. Axillary nerve की सप्लाई सी फाइव सी सिक्स से बन रहा है, समझे। अब फिर क्या चाहिए आता है, रेडियल। रेडियल में क्या क्या आएगा, एक तो भाई साहब हमारा रेडियल, रेडियल में हमारा सीधे यहाँ जा रहा है, समझे, ये देखो ये जा रहा। अब इसमें क्या क्या है, इसमें जहां तक दिख रहा है एक तो सी फाइव सी सिक्स भी आ रहा, सी सेवन भी आ रहा, और ये भाई साहब की भी सप्लाई हो रही है, सी एट टी वन की भी सप्लाई हो रही है। सामने से बेसिक ही स्ट्रक्चर है यार। एक इधर दिख रहा है आप लोगों को ये चीज, और एक इधर दिख रहा है ये चीज, तो एक दो दोनों क्या हो रहा है, C five C six and C eight T one दोनों को जोड़ दे रहा है, और एक सी सेवन जा ही रहा, तो टोटल क्या चीज हो गया C five to T one. और ये है रेडियल नर्व, किसको सप्लाई करेगा, याद रखना पोस्टीरियर साइड में यही सप्लाई करता है, पोस्टीरियर जो हैंड होते हैं वहां पे यही सप्लाई करता, अकेला इकलौता यही सप्लाई करता। बाकी आपको थोड़ा जानकारी के लिए बता देता हूँ, इंटीरियर पार्ट में जो आपका मीडियन साइड होता है, मीडियन साइड क्या बोलते हैं, बॉडी के अंदर वाले पार्ट को मीडियन बोलेंगे, और बॉडी के बाहर वाले पार्ट जो जाए फोर लिम्स में जो आप लोग देखते हो, बॉडी के समझ लेना अंदर वाली चीजें जो अंदर में आ रही है उसे मीडियन बोलेंगे, और जो बॉडी के बाहर साइड में है उसे हम लोग लैटरल बोलते हैं। जो अंदर में होगा उसे अल्नर सप्लाई करेगी, अल्नर नर्व की सप्लाई होगी। जो रेडी लेटरल होगा उसे मीडियन नर्व सप्लाई करेगा, समझे, मीडियन नर्व। अब ऐसे थंब बनाओगे, ऐसे ऐसे ऐसे, ठीक है, पांच फिंगर बन गए। ये चीज इसमें कौन सप्लाई होगा, ये जो है ना, ये दिखाऊंगा मैं सारा कुछ। यहाँ से सप्लाई एक रेडियल, रेडियल भी इधर से ही निकलता हल्का सा करके पीछे की ओर पोस्टीरियर। इधर जो सप्लाई देगी वो मीडियन देगी, ये लेटरल साइड होता है, और इधर जो सप्लाई देगी इस जगह अल्नर देगी, ठीक है। ये कौन सा साइड हो गया, ये आपका मीडियन साइड हो गया। तो कंफ्यूज मत होना कि मीडियन साइड, मीडियल साइड में आपका मीडियन नर्व देना चाहिए, पर वैसा नहीं है, एम फोर एम नहीं होता, समझे, तो कंफ्यूज मत करना। ये हो गया आपका रेडियल का C five to T one. अब आता है मीडियन। मीडियन नर्व देख लो कहाँ से कहाँ तक बन रहा है। मीडियन नर्व देखो तो यहाँ से दो लाइन दिख रहा है, एक तो पूरा सी एट टी वन को जोड़ रहा है और एक C five C six, C five C six को जोड़ रहा है, प्लस यहाँ से भी एक नर्व आ रही है सी सेवन वाली जा करके यहाँ कनेक्ट हो रही है, टोटल लेके आ रहा है, मतलब मीडियन भी आपका C five to T one supply हो रहा है। अब अल्नर नर्व है, ulnar nerve C eight T one तो साफ साफ दिख रहा है, सी एट और टी वन कर रहे हैं। और कौन कौन सा इसे कर रहा है, एक यहाँ पे आ रहा है क्वाड, इसका सी सेवन का, सी सेवन का यहाँ क्वाड आ रहा है। तो अल्नर किस कौन कौन करेगा, सी सेवन एट और टी वन, समझ गए। ये सप्लाई इंपॉर्टेंट है, ये वहाँ आपको लिखना होगा एग्जामिनेशन रूम में। और जब सर्जिकल पूछा जाएगा तो वहाँ पे भी सर्जिकल वो दिखाएंगे डायग्राम Neet PG में, तो वहाँ समझना पड़ेगा। अब कैसे समझोगे कि कैसे हो रहा है, तो ये देखो, ये जो फॉर्मेशन है किसका फॉर्मेशन है, एम बोलते हैं, एम कुछ एम बना रहा, समझे। और इसी तरह का एम आपका दिखाई देगा बॉडी में, ये देखो एम। अब जो एम हो गया मीडियन साइड बॉडी के अंदर, ये मीडियन कॉर्ड हो गया, बॉडी के अंदर ही हो रहा है। ये जो हो रहा है ये आपका लेटरल साइड बॉडी के बाहर जा रहा है साइड, तो यहाँ पे अल्नर सप्लाई कर रहा, समझे, बीचों बीच मीडियन सप्लाई कर रहा। ये हो गया musculocutaneous nerve, musculocutaneous nerve, समझे, समझ रहे हो ना। मस्कुलोक्यूटेनियस नर्व कहाँ पे सप्लाई देता है, मस्कुलोक्यूटेनियस नर्व आपका बाइसेप्स में सप्लाई देता है। बाइसेप्स कैसे होता है, जब जा करके डिसेक्शन करोगे ना, ये थोड़ा एक्स्ट्रा बता दे रहा हूँ, तो सबसे पहले स्किन आता है, स्किन के बाद डिसेक्ट करोगे तो सुपरफिशियल बोलते हैं, सुपरफिशियल फेसिया। फिर उसके बाद डिसेक्ट करोगे तो आपका डीप फेसिया के मसल्स मिलेंगे। ये सब मसल्स ही हैं, पढ़ना पड़ेगा, सारा याद करना पड़ेगा। फिर बोन्स मिलेगा, समझे, फिर आपको बोन्स मिलेगा। तो जब हम लोगों का जो आर्म होता है, आर्म हम लोगों का कुछ गोल टाइप होता है, इसमें पोस्टीरियर और एंटीरियर आप नहीं कह सकते, मतलब होता है पोस्टीरियर एंटीरियर, बोलना ही पड़ेगा, लिखना भी पड़ेगा, बट उस तरीका से नहीं कर सकते जैसे आपको दिखता है बाकी की बॉडी। जैसे हम लोग को एंटीरियर पोस्टीरियर दिखता है ना, आगे का साइड एंटीरियर, पीछे का साइड पोस्टीरियर, साफ साफ दिख जाता है, बट इसमें तो गोल है, आगे पीछे उतना नहीं दिखेगा। तो जो इसमें होता है यहाँ पे ऊपर की लेयर में जो कटेंगे वो हम लोगों का तीन मसल्स होंगे। पहला होगा मसल्स बाइसेप, दूसरा होगा ब्रैकियलिस और तीसरा होगा कोरेको ब्रैकियलिस। और ये जो तीनों को सप्लाई देगा, ये नीट 2018 पीजी में पूछा गया है शायद, मस्कुलोक्यूटेनियस सप्लाई देगा। कौन सी नर्व सप्लाई देगी? मस्कुलोक्यूटेनियस की नर्व सप्लाई करेगी। और एक जो पोस्टीरियर होगा, सिर्फ और सिर्फ एक मसल होता है ट्राइसेप्स मसल। इसमें कौन सा करेगा पोस्टीरियर? मैंने बता तो दिया यहाँ पे पोस्टीरियर पूरी की पूरी हैंड रेडियल सप्लाई करती है, आंख बंद करके रेडियल लगा करके आना। लड्डू है एनाटॉमी अगर सीखोगे तो सत्रह के सत्रह क्वेश्चन बन जाएंगे, बहुत ही आसान है और इम्पोर्टेंट है। अभी मेरा।